बच्चों ने पढ़ने से किया इनकार तो उनहत्तर साल के बुजुर्ग ने उठाया बस्ता और पहुंच गया स्कूल. नीट की परीक्षा में बैठा बुजुर्ग, इकलौता बेटा हो गया था नशेड़ी, बेटियों ने पढ़ने से किया मना. सरकारी नौकरी से रिटायर हुए थे बुजुर्ग, बुढ़ापे में संभालने वाला कोई नहीं बचा तो चले स्कूल. औलाद अगर निकम्मी निकल जाए तो माता पिता क्या करें, इसकी मिसाल उत्तर प्रदेश के उनहत्तर साल के बुजुर्ग ने पेश की है. सोचिए, जिस उम्र में इंसान सोचना छोड़ देता है उस उम्र में एक बुजुर्ग ने नीट की परीक्षा दी. अलीगढ़ के रहने वाले इस बुजुर्ग का जज्बा तो काबिले तारीफ है ही, लेकिन जिस तरह से उन्होंने डॉक्टरी की पढ़ाई करने की ठानी वो भी कम नहीं है. मोहनलाल गोला की उम्र उनहत्तर साल है. जब वो अलीगढ़ के रेडिएंट स्टार स्कूल में परीक्षा देने पहुंचे तो सब हैरान रह गए. टीचर्स को लगा कि किसी के पिता हैं, अपने बच्चों के साथ आए होंगे, लेकिन मोहनलाल ने जब अपना एडमिट कार्ड निकाला और अंदर घुसने लगे तो टीचर्स ने रोक लिया. एडमिट कार्ड देखा और दंग रह गए. बुजुर्ग खुद स्टूडेंट थे, फिर क्या था, आसपास भीड़ लग गई, बच्चे भी सब देखने लगे. तब मोहनलाल ने बताया कि उनके चार बच्चे हैं, जिसमें से एक लड़का और तीन लड़कियां हैं, लेकिन लड़का नशे में पड़ गया है और उससे कोई सुध नहीं रहती. लड़कियां भी पढ़ना नहीं चाहती थी, तो उन्होंने सोचा कि जब बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं तो मैं खुद ही पढ़कर सपना पूरा कर सकता हूं. मोहनलाल का कहना है कि बुढ़ापे में कई तरह की बीमारियां हो जाती हैं और अक्सर डॉक्टर की जरूरत होती है, तो मैं चाहता था कि मेरा कोई बच्चा डॉक्टर बने, लेकिन वैसा नहीं हो सका. इसीलिए अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए मैंने खुद डॉक्टर बनने का फैसला किया और नीट की परीक्षा दी. हालांकि मोहनलाल गोला पहले से भी पढ़े लिखे थे. उन्होंने उस जमाने में एम ए किया था और ऑडिट अधिकारी के पद से रिटायर्ड हुए थे. वो अलीगढ़ के सबसे पिछड़े इलाके में से एक दादू के रहने वाले हैं, लेकिन बच्चों की पढ़ाई के लिए डोरी नगर कॉलोनी के गांधी पार्क में आकर घर बनाया था. मोहनलाल गोला कहते हैं कि बच्चों ने पढ़ने से इनकार कर दिया, लेकिन मेरी बचपन से ही पढ़ने की आदत रही है. मेरी जेब में अगर पैसे नहीं होते तो मैं खाने से पहले किताब खरीद कर पढ़ने की सोचता. मेरा आधा घर किताबों से भरा हुआ है. मोहनलाल ने एक बार फिर साबित किया है कि पढ़ाई की कोई उम्र नहीं होती है. उनसे पहले भी बहुत सारे बुजुर्गों ने यह साबित किया है. आपको याद होगा, कुछ दिन पहले हरियाणा के पूर्व सी एम op Chautala ने जेल में रहते हुए सत्तासी साल की उम्र में दसवीं की परीक्षा पास की. सोचिए, उन्होंने पढ़ाई की उम्र में कभी पढ़ाई नहीं की, सी एम भी बने, लंबा राजनीतिक करियर जिया, फिर उम्र के आखिरी पड़ाव में जेल में रहते हुए लगा कि पढ़ना चाहिए तो पहले दसवीं और फिर बारहवीं की परीक्षा पास की. तभी कहते हैं कि पढ़ाई की कोई उम्र नहीं होती है, अगर जज्बा और लगन है तो आप किसी भी उम्र में कुछ भी कर सकते हैं. यही मोहनलाल ने भी साबित किया है. वो नीट की परीक्षा पास करें या ना करें, लेकिन इरादों में वो फर्स्ट डिवीजन से पास हो गए हैं और हो सकता है कि पिता का जज्बा देखकर बेटा भी सुधर जाए और लड़कियों को भी अक्ल आ जाए.